हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे अध्याय पंद्रह आनुवंशिकी जनकों से संतानों तक, heredity from parents to offsprings का लेक्चर टू, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है जीवों में समानता एवं विभिन्नता, Similarities and dissimilarity in organism. Okay, तो चलिए देखते हैं कि जीवों में किस प्रकार से समानता एवं विभिन्नता होता है। जंतुओं में उदाहरण मनुष्य, तो सबसे पहले चलिए हम लोग जंतुओं में देखते हैं। क्रियाकलाप एक, पिछली कक्षा में आपने अपने दोस्तों के साथ तुलना करके कई समान तथा भिन्न लक्षणों का अध्ययन किया था। ओके, तो आप लोगों ने पिछली कक्षा था क्लास नाइन्थ में क्या है, अपने दोस्तों के साथ क्या है एक क्रियाकलाप इस प्रकार से किया था कि किस प्रकार से भिन्न लक्षणों का अध्ययन क्या है, किस प्रकार से भिन्न लक्षण पाया जाते हैं, अर्थात कुछ में क्या होता है समान लक्षण होता है, कुछ में भिन्न लक्षण। तो इसके बारे में हम लोगों ने क्या है, आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में अध्ययन किया था। अब आप अपने परिवार में ऐसे लक्षणों का अध्ययन करेंगे। ओके, तो अब हम क्या है परिवार में ऐसे लक्षणों का अध्ययन करेंगे। इसके लिए आप अपने माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, भाई बहन और स्वयं के लक्षणों के आधार पर सारणी ए सारणी में टिक का चिन्ह लगा। ओके, तो इसके लिए हम क्या है अपने माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, भाई बहन एवं और स्वयं के लक्षणों के आधार पर क्या है इस सारणी को क्या है टिक का चिन्ह लगाकर इसको पूरा करते हैं, अर्थात इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। सारणी एक, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है क्रमांक, लक्षण, स्वयं, माता पिता, दादा दादी, नाना नानी और भाई और बहन। ओके, पहला आंख की पुतले का रंग, तो आप देखिएगा काला है कि भूरा है कि हरा है कि अन्य रंग लिखे, तो आप इस सभी में क्या है भरते जाना कि किस किस का क्या है, जो आंख के पुतले का रंग वह कौन सी कलर में है। दूसरा, ठीक इसी प्रकार ठुड्डी में गड्ढा हाँ या नहीं तो हाँ तो टिक लगाइएगा, नहीं तो नीचे वाले नहीं है तो नहीं का साइन लगाइएगा। तीसरा, जीभ का गोल मुड़ना, तो इस प्रकार से यहाँ भी लगाइएगा हाँ या नहीं। चौथा, पैर की दूसरी उंगली अंगूठे से बड़ी या अंगूठे से छोटी। पांचवा है कण या पाले जुड़ा हुआ या स्वतंत्र। छठवां है पंजे के अंगूठे को पीछे मोड़ करना, हाँ नहीं या अन्य कोई। ओके, तो इस प्रकार से क्या है आप लोग इस तालिका को, इस सारणी को भरना। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सारणी देखकर बताएं। ओके, तो सारणी देखकर क्या है इन क्वेश्चन का हम लोग आंसर देंगे। ऐसे कौन कौन से लक्षण हैं जो आप में और आपके माता पिता दोनों में हैं। ओके, तो इसमें आप लोग सारणी को क्या है जब इसको फिलअप करेंगे, इसको भरेंगे, तब आपको पता चलेगा कि कौन कौन से लक्षण हैं जो आप में भी है और आपके माता पिता दोनों में है। क्या कोई लक्षण आपके दादा दादी, नाना नानी में से किसी एक में है जो आपके माता पिता में और आप में भी है? ओके, तो कोई ऐसे लक्षण जो आपके दादा दादी में भी है, नाना नानी में भी है और क्या है आपके माता पिता में भी है और आप में भी है।
ओके, इसको लिखिएगा। ऐसे कौन कौन से लक्षण आपके दादा दादी नाना नानी किसी एक में है और आप में भी है और पर आपके माता पिता में नहीं है। ओके, तो ऐसी कौन से लक्षण है जो आपके दादा दादी में है, नाना नानी में भी है, आप में भी है, किंतु आपके जो माता पिता है उसमें नहीं है। ये लक्षण आप में कैसे आए होंगे? ओके, तो ये लक्षण हमारे पास, आई मीन जो ये लक्षण क्या है, जो संतति या फिर जो बच्चा है उसके पास कैसे आया होगा? तो ये लक्षण हमारे पास इस प्रकार से आए होंगे क्योंकि क्या होता है कुछ जी, और जैसे कि हम लोगों ने आनुवंशिकी के डेफिनेशन में पढ़ा था कि आनुवंशिकी क्या होता है कि पीढ़ी दर पीढ़ी क्या कोई भी लक्षण का क्या होता है वह पहुंचना, इसी को क्या कहते हैं आनुवंशिकी। तो हम लोगों ने आनुवंशिकी के बारे में जाना था कि जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत आनुवंशिकता तथा जीवों की विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता था। समय के अनुसार क्या होता है उसमें बदलाव जाता है, अर्थात समय के अनुसार क्या होता है उसमें बदलाव होते जाता है, जिसके कारण क्या है वह पीढ़ी दर पीढ़ी जो लक्षण होता है वह आगे संचरित होते रहता है। ओके, तो यह इस प्रकार से क्या है लक्षण क्या होता है का, इस प्रकार से क्या है वो जो लक्षण वह संचरण होता है। आपने देखा कि कुछ लक्षण आपके पूर्वजों से आप तक पहुंचे। ओके, तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि आ, कुछ लक्षण क्या है जो आपके पूर्वजों से आपके पास पहुंचे। इस प्रकार लक्षणों का पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचना आनुवंशिकी या हेरिडिटी कहलाता है। तो आनुवंशिकी या हेरिडिटी क्या कहलाता है? तो लक्षणों का पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचना आनुवंशिकी या हेरिडिटी कहलाता है। ओके, तो इसके डेफिनेशन में आप लोगों को मैंने बताया था कि जो हेरिडिटी या फिर जो भी आनुवंशिकी है वह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत पीढ़ी दर पीढ़ी आनुवंशिक लक्षणों का संचरण होता है। ओके, इसका अध्ययन मीन कैसा होता है, इसका अध्ययन करते हैं एवं साथ ही जीव में पाए जाने वाले विभिन्नताओं का भी अध्ययन करते हैं। इसी को ही क्या बोलते हैं, आनुवंशिकी या हेरिडिटी कहते हैं। सारणी में आपने यह देखा कि कुछ लक्षण आपके परिवारजनों में नहीं है पर आप में है। ओके, तो कुछ लक्षण ऐसे हैं जो कि जो अपने माता पिता में नहीं किंतु आपके दादा दादी या फिर आपके नाना नानी में है और आप में भी है। ओके, इसी प्रकार एक जाति के जनकों की संतानों में समानताओं के बावजूद जो अंतर पाया जाता है विभिन्नता या वेरिएशन है, और इसके बारे में हमने अध्याय एक में पढ़ा। ओके, तो इस प्रकार से क्या है, एक ही जाति में क्या है जनकों की संतानों में समानताओं के बावजूद भी अंतर पाया जाता है, ये क्या कहलाता है, विभिन्नता या वेरिएशन कहलाता है। और इसके बारे में हमने अध्याय एक में पढ़ा। ओके, तो इसके बारे में हम लोगों ने अध्याय एक में वेरिएशन या विभिन्नता के बारे में पढ़ा था, कौन से चैप्टर में, तो चैप्टर फर्स्ट इवोल्यूशन जीवों का विकास। तो इसके बारे में हम लोगों ने जाना था क्या होता है, जीवों का क्या होता है, समय के अनुसार क्या होता है, परिवर्तित होता है, अर्थात जीव का क्या है समय के अनुसार बदलाव होता है, जिसे को क्या बोलता है इवोल्यूशन या जीवों का विकास कहता था। जीवों का क्या समय के अनुसार क्या होता है बदलाव होता है, जिसके कारण क्या है उसमें कुछ चेंजेस होता जाता है, इस प्रकार से उसमें विभिन्नता पाए जाते थे। ओके, तो इसके साथ ही हम लोगों ने डार्विन के जो अवलोकन में जाना था कि जो फिंच होता है, जो गैलापागोस में स्थित जो फिंच होता है, उसमें क्या था, उसमें मुख्यतः अंतर किसमें था, उसके चोंच में और उसके पंख में। तो क्या समय के अनुसार उसमें क्या होता गया, बदलाव होता गया, जिसके कारण उसमें विभिन्नता हो गया। ओके, अर्थात जिसके कारण उसमें विभिन्नता एक दूसरे से हुआ, मतलब एक दूसरे से विभिन्नता हुआ। पौधों में, पौधे में भी इसी प्रकार कई समानता एवं विभिन्नता होती है। ओके, तो ठीक इसी प्रकार पौधे में भी क्या है, कई समानता एवं विभिन्नता होती है। एक ही जाति के पौधे में कई समानता जैसे पत्तियों का आकार, फूलों की संरचना आदि एक जैसी होने के बावजूद कई विभिन्नता होती है, जिससे आप एक ही पेड़ की दो एक जैसी पत्तियां ढूंढ नहीं पाते। ओके, जिस प्रकार क्या होता है मनुष्य में क्या होता है, जो उसके वंशज होता है उसमें जनकों में क्या होता है, जनकों के संतानों में क्या होता है, समय के अनुसार क्या होता है उसमें बदलाव होता है, जिसके कारण कुछ वेरिएशन, कुछ विभिन्नता होता है। ठीक उसी प्रकार पेड़ पौधों में भी होता है। क्या एक ही पौधे के दो बीज एक समान होंगे? ओके, तो जैसे कि एक ही पौधे के दो बीज एक समान होंगे, तो जैसे कि हम लोग जान सकते हैं कि उसमें कुछ ना कुछ क्या होगा, विभिन्नता होगा। ओके, क्योंकि जो कितना जिस जिस प्रकार की क्या है, एक ही पेड़ के दो एक जैसे पत्ते क्या है ढूंढ नहीं पाता, अर्थात वो क्या होता है, यूनिक होता है, द्वितीय होता है। ठीक उसी प्रकार क्या होता है, जो बीज होता है वह भी अलग अलग होता है। क्रियाकलाप दो, एक मटर या सेम की फली के बीजों का अवलोकन करें। ओके, तो सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, मटर या सेम की फली के बीजों का अवलोकन करते हैं। क्या फली में दो समान बीज दिख रहे हैं? ओके, तो सबसे पहले हम लोग क्या लेते हैं, जो मटर और सेम, मटर या लेते हैं या फिर सेम की फली के बीज। ओके, तो फली में दो समान बीज दिख रहे हैं, तो क्या होगा, कुछ फली क्या होगा, कोई छोटा होगा तो कोई बड़ा होगा, कोई का आकार में कोई तो कोई खुरदरा होगा, कोई चिकना होगा, इस प्रकार से क्या है उसमें थोड़ा अंतर होगा। उन बीजों में क्या क्या विभिन्नता है, अर्थात इस प्रकार से उसमें भिन्नता हो सकता है कि कोई छोटा हो सकता है, कोई बड़ा हो सकता है, कोई चिकना हो सकता है, कोई खुरदरा हो सकता है, इस प्रकार से उसमें विभिन्नता हो सकता है। हजारों वर्षों से लोगों ने ऐसी विभिन्नताओं का अध्ययन किया और अलग अलग गुण वाले कई किस्म के पौधे को विकसित किया। ओके, तो हजारों वर्ष से क्या है, लोगों ने क्या है बहुत सारे विभिन्नताओं का क्या है अध्ययन किया और अलग अलग गुण प्रदर्शित करने वाले कई किस्म के पौधे को विकसित किया। लोगों को पता था कि एक पीढ़ी के कई गुण दूसरी पीढ़ी या आने वाली कई पीढ़ियों तक प्रकट होते हैं। तो इस प्रकार लोगों को क्या पता था कि एक पीढ़ी के कई गुण होता है जो दूसरी पीढ़ी या आने वाले कई पीढ़ियों तक प्रकट होते हैं। मगर सवाल यह था कि अलग अलग गुण पैदा कैसे होते हैं और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे पहुंचता है। ओके, तो इस प्रकार से क्या है उसके मन में क्या होता, उसके क्या होता है, जब उसका विश्लेषण कर रहा था तो उन वैज्ञानिकों के मन में क्या था, एक सवाल था कि आखिरकार अलग अलग गुण पैदा कैसे होता है और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे पहुंचता है। तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे पहुंचता है, तो जैसे कि हम लोगों ने अभी पढ़ा है कि वह आनुवंशिक या हेरेडिटी के कारण होता है, क्योंकि इसके द्वारा लक्षणों का पीढ़ी दर पीढ़ी आनुवंश, पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होता है, वह लक्षण का एक एक मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संचरित होता है। ओके, तो I hope आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।